दोस्तो आज हम एक गेम खेलने वाले हैं जिसमें आपको इमोजी पर से इंडियन स्विट के नाम गेस करने हैं तो देखते हैं भई कि आपको कौन सा ग्रेड मिलता है ए बी ये सी तो चलिए ये रही आपके सामने पहली पिच्चर तो अच्छे से सुचिए और हमें बताईए कि ये कौन से स्विट का नाम है तो भई जरा सोचो सोचो अरे यार ये सीट तो गेस करना बहुती जी था दिखिए ये दोनों चमक रहे हैं यानि शाइन कर रहे हैं तो हो जाएंगा चम और ये भी चम तो दोनों मिलाकर बन जाएंगा चम चम और चम चम एक मिठाई का भी नाम है तो क्या आपने ये मिठाई कभी खाई है क्या तो वह हमें कमण में जरूर बताईएगा तो चलिए फिर से आपके सामने एक पिच्चर आईए है तो अब आप हमें बताईए कि ये किस स्विट का नाम है अरे यार ये तो बहुती इजी है 100% मुझे पता है कि आपने ये स्विट जरूर खाई होंगी तो देखते हैं भई कि आप में से कौन-कौन ये स्विट सही गेस कर पाता है और ये भई सही गेस किया क्या आपने या फिर आपको टप लगा यार इतना भी टप तो नहीं था ये दिखिए ये है पानी की बून और ये है आई तो दोनों मिला कर बन जाएंगा बून्दी जो एक स्विट का भी नाम है लेकिन क्या यार आपने अभी तक हमें नहीं बताया कि आपकी फ्यवरेट स्विट कौन सी है तो जल्दी से कमेंट करें तो चलिए फटा-फट से अभी स्विट का नाम बताओ भाई मुझे पता है कि ये स्विट तो आपने जरूर खाई होंगी और ये स्विट आप चुटकी बजाते ही हल कर लोंगे तो ना आओ टाइम इजे स्टार्ट तो चलिए इसका जवाब देखते हैं दिखिए ये है जूस जिसे हम रज कहते हैं और बाद में है सरकल यानि गोल और लास्ट में है ए तो तीनों मिलाकर बन जाएंगा रजगुला भाई खाया है ना आपने रजगुला मुझे तो रजगुला बहुत पसंद है तो अगर आपके नुह में भी पानी आ गया ना तो इस बात पर जल्दी से वीडियो को एक लाइक कर दो यार तो चलिए अब फटा फट से इस इंडियन स्वीट का नाम बताओ यार ये तो बहुत ही जी है अगर आपने ये स्वीट सही केस नहीं की तो भई आपका स्कोर गिर ज जाओंगे तो आर यू रेड़ी एंड गो अरे यार ये तो बहुत ही जी था दिखिए ये है मिल्क और ये है केक तो दोनों मिलाकर बन जाएंगा मिल्केक तो आप में से किस-किस ने मिल्केक खाया है तो वहां हमें कमेड में जरूर बताईएगा तो चलिए जल्दी से फटा-फट से अब आप इस स्वीट का नाम बता दो भई दोस्तों ये स्वीट तो बहुत ही इजी है और आप सभी ने इसे बहुत बार खाया है तो अच्छी से सोचिए कि यहां कौन सा स्वीट है तो नाओ टाइम इस इस्टार मुझे पता है भई कि यह आपका फ्यवरेट स्वीट है और आपने इसे तो 100% सही गेस कर लिया होंगा दिखिए यह है पेड और यह है ए तो दोनों मिला कर बन जाएंगा पेड़ा जो हम सभी का फ्यवरेट है तो चलिए फटा फट से अब इस लाश्ट स्वीट का नाम बता दो यह आपको थोड़ा टप लग रहा होंगा लिकिन भई यह उतना भी टप नहीं है जितना आप सोच रहे हैं यह भी आपकी फ्यवरेट स्वीट है अरे यार यह तो थोड़ा टप हो गया ना लिकिन कोई बात नहीं दिखिए भई यहाँ पर आग लगी हैं यानि कुछ जल रहा है और बाद में है ए और लास्ट में है मक्खी यानि बी तो तीनों मिला कर बन जाएंगा जलेबी जो हम सभी की फ्यवरेट स्वीट हैं तो भई आप में से जिनों ने छे में से छे के सही जवाब दिये होंगे तो उन्हें ए ग्रेड मिला है तो चलिए इस बाद पर खटा खट से देख लेते हैं आज का question of the day तो हमारे पिछले वीडियो का एंसर था शांती का प्रतीक है वाइट कलर तो ये रहे आज के वो 10 लकी विनत दोस्तों आप सभी को हमारी और से बहुत बहुत बधाई हो तो ये रहा आज का question of the day प्रभू श्री राम की बहन का नाम क्या था तो जल्दी से कमेंट करें तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में